Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है Taruna with pammi. मैं तरुणा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। तो आज हम बात कर रहे हैं आराध्या लांबा और Nisha lambha जी की, एक माँ बेटी की बात कर रहे हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको बहुत मज़ा आने वाला है।
आ गए आरा को लेने आ गए बोल भैया।
सिर्फ इस वीडियो को वही शेयर करना जिसके ये वीडियो दिल को छुई हो। आराध्या का इंतज़ार नानी को भी है, भाई को भी है, मामा को भी है, पर एक माँ को उसकी ये दूरी अब एक पल की भी बर्दाश्त नहीं हो रही। बर्दाश्त नहीं हो रहा कि मेरी बेटी की इतनी दूरी क्यों है। बस मैं अब जाऊं, जाकर उसके गले लग जाऊं। नानी का भी, नानी को बहुत याद आई, बहुत ज़्यादा, क्योंकि नानी के बहुत करीब थी आराध्या। आपने कहीं भी देखा, आज आराध्या में जो भी कुछ आप देखते हैं, कहते हैं कुछ परवरिश ऐसी होती है, क्योंकि हमारे जो संस्कार होते हैं ना, वही हमारी परछाई होती है। अच्छा बुरा वही हमें बताते हैं, हमारे संस्कार। और इन आराध्या को देख के लगता है कि घर में कितने अच्छे से आराध्या को ट्रीट किया गया है। कुछ बातें हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी। आराध्या, आराध्या का एक एक कदम और निशा जी की और तेज़ हार्ट बीट होते हुए जब आराध्या जाकर गले लगी तो निशा जी ने अपनी जो सारी ममता थी वो सोचा अपनी बेटी पे निछावर कर दें। और आराध्या भी यहाँ कुछ कम नहीं थी। आराध्या ने अपनी माँ को प्रॉपर इस तरीके से बताया कि माँ मुझे बहुत याद आई आपकी, बस मैं अपने आंसू दिखा नहीं पाती। और ये बात सच है, आराध्या रो रही थी पर उसने महसूस नहीं होने दिया। इस वीडियो को देखिएगा, आपको प्रॉपर पता चलेगा। यहाँ पर एक चीज़ और आपको बताते हैं, जैसे मैंने संस्कार की बात की, आराध्या को देखिएगा, अभी इसकी एक फ्रेंड मिलती है और आराध्या उसको किस तरीके से ट्रीट करती है। ये प्यारा सा हग और गले लगाया, और फिर से जब दो महीने बाद मिलेंगे उसके लिए ब्लेसिंग दी। और सच में आराध्या माता रानी का आशीर्वाद है इस तरीके से। और निशा जी की आपने देखा होगा, जब आराध्या दूर रहती है तब में और जब आराध्या पास रहती है तब में बहुत अंतर है, बहुत ज़्यादा अंतर है। इस वीडियो को मैं इसलिए बार-बार ऐड कर रही हूँ इस क्लिप को, क्योंकि मैं जितना देखती हूँ ना उतना मतलब इस टाइम खुशी के आंसू आ रहे हैं सच में। इसलिए लव यू आराध्या बेटा, मेरी तरफ से। जब माँ बेटी मिली और साथ में थी तो आराध्या कितने सुकून से सो रही थी। ये सफ़र आराध्या का अभी कुछ टाइम के लिए तो हमें पता है कि माँ से मिली है, फिर दो महीने बाद हॉस्टल जाना है। और एक लव यू बेटा मेरी तरफ से भी और हमारे जितने भी सब्सक्राइबर देख रहे हैं उनकी तरफ से भी। आप अपनी माँ की वो जान है जो कि निशा जी कुछ कुछ बातें ऐसी हैं जो हम लोगों के साथ शेयर नहीं करती, शायद आपके साथ बहुत कुछ शेयर करना चाहती है। आपकी मम्मा दुनिया की बेस्ट मम्मा है।